क्या भूटान के साथ एक बड़ा खेल कर रहा है चाइना, और वो भी नेपाल की तरह? जानेंगे क्यों ऐसा कहा जा रहा है और भारत को सतर्क रहने की जरूरत क्यों है, और इसका कदम भी उठा लिया है भारत ने। 32 तेजस हर साल 223 तेजस विमान क्यों चाहिए भारत को, जानेंगे क्या चल रहा है यहाँ पर। तो इन सब के बीच में सबसे बड़ा खजाना भारत के हाथ लग गया है, और इतना बड़ा खजाना कि आपको समझ में आ जाएगा कि अमेरिका फ्रांस के बाद सबसे बड़ा फायदा भारत को होने जा रहा है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चाइना की हरकतें किसी से छिपी हुई नहीं है। हिमालय की गोद में बसे भूटान में चीन किस तरीके से सलामी स्लाइसिंग की प्रक्रिया अपनाता है, यानी थोड़े-थोड़े जमीन पर कब्जा करते करते आगे बढ़ता है। इसकी वजह से भारत और चीन के संबंध तो खराब हो ही गए हैं, लेकिन अब एक और मुद्दा जिसपे भारतीय सेना और चाइना के बीच में तनातनी शुरू हुई थी, डोकलाम। डोकलाम जो बहुत ज़्यादा फेमस है, दो विशाल एशियाई देशों के बीच खूनी झड़प से एक शुरुआत हुई थी, लेकिन 2017 में डोकलाम विवाद के 5 साल बाद भारत के अधीन एक संरक्षित हिमालयी राष्ट्र चीन के साथ जाता हुआ दिख रहा है। सीमा मुद्दों को सुलझाने के लिए चाइना द्वारा दिए गए लालच में फंस गया है भूटान। बीजिंग के साथ एक राजनयिक संबंध शुरू करने जा रहा है। थिम्पू और बीजिंग के बीच विकसित हो रहे संबंधों पर नई दिल्ली की लगातार नजर है। चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने 23 अक्टूबर को संकेत दिया कि चीन जल्द से जल्द सीमा वार्ता समाप्त करके भूटान के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने के लिए तैयार है। चीनी न्यूज एजेंसी सिन्हुआ का कहना है कि वांग यी, जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के केंद्रीय समिति के राजनीतिक ब्यूरो के सदस्य भी हैं, उन्होंने भूटानी विदेश मंत्री टांडी दोरजी की चल रही बीजिंग यात्रा के दौरान ये टिप्पणी की है। दोरजी और वांग यी सीमा वार्ता आयोजित करने के लिए मुलाकात करेंगे। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने कहा कि दोनों पक्षों को ऐतिहासिक अवसरों का लाभ उठाना चाहिए और अपने मकसद को जल्दी से जल्दी पूरा करना चाहिए ताकि हमारी दोस्ती बनी रहे। वहीं भूटान की तरफ से कहा गया कि हम वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करते हैं और शीघ्र ही समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं। चाइना और भूटान के बीच सीमा है 600 किलोमीटर से ज्यादा लंबी। ये विवादित क्षेत्र मुख्य रूप से पश्चिमी और उत्तरी भागों में है, जो लगभग 5000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। चीन और भूटान दोनों ही पश्चिमी भूटान में डोकलाम पठार पर दावा करते हैं। भारत भूटान के दावे का समर्थन करता है। चीन अपने अत्यधिक रणनीतिक वैल्यू के कारण इस क्षेत्र पर कब्जा करना चाहता है। डोकलाम पर नियंत्रण से बीजिंग को भारत के खिलाफ एक बहुत बड़ा लाभ मिल जाएगा। 2021 में भूटान और चीन ने अपने सीमा विवाद को सुलझाने पर बातचीत लाने में तेजी किया था। ये भारत के लिए बहुत चिंताजनक बात है, क्योंकि ये बातचीत क्षेत्र के दो हिस्सों पर है। चीन ने हाल ही में पूर्वी भूटान में एक तीसरा हिस्सा डोकलाम पठार भी जोड़ दिया है। चीन भूटान पर एक पैकेज प्रस्ताव पर जोर दे रहा है, जिसके तहत उत्तर मध्य भूटान में विवादित क्षेत्र पर भूटान के कंट्रोल को मान्यता देने के बदले में डोकलाम को चीन को सौंप देना चाहिए। यानी चीन चाहता है कि भूटान उसे डोकलाम दे दे और उसके बजाय उत्तर मध्य भूटान में विवादित क्षेत्र का सौदा कर ले। और अगर ये सौदा होता है तो भारत के लिए बहुत खतरनाक होगा। लिहाजा सवाल ये उठ रहा है कि क्या थिम्पू को सीमा विवादों को निपटाने के लिए चीन के पैकेज डील को स्वीकार करनी चाहिए, क्योंकि भारत का पूर्वी हिस्सा फिर बेनकाब हो सकता है। डोकलाम क्यों चाहता है चाइना? रणनीतिक स्तर पर डोकलाम पठार का नियंत्रण चीन की सेना पीएलए को भारत के सिलीगुड़ी कॉरिडोर से उत्तर पूर्व तक मिलने वाले भारत के महत्वपूर्ण संचार लाइनों को ब्लॉक करने के लिए एक लॉन्च पैड दे देगा। डोकलाम पठार पर भूटान सेना का भौतिक कब्जा नहीं है और पीएलए अपनी इच्छा अनुसार इस क्षेत्र में गश्ती कर सकती है। भारतीय सेना के जवानों और भूटान सेना ने कमजोर भारतीय पूर्वी हिस्से के क्षेत्र में गश्त की है। भारत और चीन पहले भी इस इलाके में आ चुके हैं एक दूसरे के आमने सामने और बाद में मामला को सुलझाया गया था। भारत पीएलए सैनिकों को झम्पोरी रिज तक सड़क बनाने में रोकने में कामयाब हुआ था, लेकिन 2017 में भारतीय बलों ने फिर से चीनी सैनिकों को सड़क बनाने से रोक दिया। तिहत्तर दिनों तक चले गतिरोध में सब कुछ बदला, लेकिन बाद में अब जाकर ये देखने को मिल रहा है कि भूटान के सीमा से लगते क्षेत्रों में गांव बसाता जा रहा है चाइना, और भूटान परेशान होकर ये सोच रहा है कि शायद बातचीत करने से समस्याएं हल हो जाएंगी, लेकिन यहाँ भूटान भूल रहा है कि इसके बाद भी चाइना एक्शन लेगा भूटान के ऊपर और भूटान के दूसरे क्षेत्र पर कब्जा जमाने लगेगा। खैर, अभी तक ये डील फाइनल नहीं हुई है, इसलिए उम्मीद है कि भूटान ऐसा कुछ नहीं करेगा, पर कहना मुश्किल है कि किसके मन में क्या चल रहा है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। भारत अब हर साल 32 तेजस विमानों को बनाने का टारगेट रख रहा है और ये तेजस विमान भारत अपने लिए इस्तेमाल करेगा वो अलग, और दुनिया भर को बेचने के लिहाज से भी बना रहा है। भारत अपने डिफेंस को बहुत ज्यादा मजबूत कर रहा है क्योंकि भारत को आने वाला खतरा दिख रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ भारत इतने बड़े-बड़े ऑर्डर क्यों दे रहा है और क्यों बहुत तेजी से डिफेंस मार्केट पर कब्जा करना चाह रहा है, इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखिए। तंजानिया की प्रेसिडेंट सामिया सुलू हसन भारत आती हैं, पीएम मोदी से मिलती हैं और उसके बाद कहती हैं कि हम आपस में कई सारे डिफेंस समझौते करने वाले हैं। और आपको बता दें, जी ट्वेंटी का समिट भारत होस्ट करता है और अफ्रीका को एंट्री दिलाता है। भारत वैसे ही मजबूत कर लेता है अपने रिश्ते को। इन सब के बाद जनरल मनोज पांडे पहुंचते हैं तंजानिया और तंजानिया में ये बैठक करते हैं। तंजानिया में बैठक करने के बाद ये वापस आते हैं। तंजानिया सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इस तंजानिया में आज तक चाइना की मिलिट्री टेक्नोलॉजी ही चलती थी, लेकिन भारत का यहाँ घुसना और तंजानिया से बातचीत करना चाइना के लिए टेंशन दे रहा है। चाइना का पत्ता वहां से साफ होता हुआ दिख रहा है। भारत अब अफ्रीका के अंदर चार तरीके से चलना चाह रहा है। पहली चीज, भारत चाह रहा है टेक्निकल और इकोनॉमिक सहयोग। दूसरा चाह रहा है लाइन ऑफ क्रेडिट लोन देना चाह रहा है भारत भी। तीसरा, व्यापार करना चाह रहा है भारत। और चौथा, इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है भारत। अफ्रीका में ही क्यों भारत ऐसा करके भारत को क्या फायदा मिलेगा? आपको बता दें, हमेशा चाइना किया करता था चाइना अफ्रीका डायलॉग, पर इस बार भारत ने दूसरी बार Bharat Africa defence dialogue organise किया और अपने डिफेंस इक्विपमेंट, अपने टेक्नोलॉजी को अफ्रीका के सामने रखा। और आपको बता दें, अफ्रीका की तरफ से एक काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है और ये भारत के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद हो रहा है, क्योंकि इस वक्त सिर्फ अफ्रीका महादेश की बात करें ना तो 35 एक्टिव ऐसे कॉन्फ्लिक्ट हैं जो हथियारों के बल पर लड़े जा रहे हैं। यानी अफ्रीका में एक बहुत बड़ा मार्केट इंतजार कर रहा है हथियारों का। और पहले इस मार्केट को कौन भरता था? पहले इस मार्केट को भरता था रूस, पर अब रूस नहीं बल्कि भारत इस मार्केट को भरने को तैयार है और भारत के लिए भी अरबों डॉलर तैयार दिख रहे हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।